हेलो एविर्वान मतब्रोड आए मैं फिर बिने स्वागत गर्दाशु आजा मतब्रोड मैं आज मैं मंडली इतिहास बारे देरे जानकारी मुलक कुरार लेड़ा आएकुछु मतब्रोड आज मंडली इतिहास मां फ्वर्स्ट सेंच्यूरी बटा 21st सेंच्यूरी आज सम्मा कस्ता कस्ता मतब्रोड गटना आरू गटे बने कुरा आरू बतावन गयुड़ा एकुछु Here we go मंडली को इस्थापना करता येशु सोयम हनु भयो येशुले योकार्य उहा का बारा प्रेरी धरू द्वारा पुरा गर्न तिनहरू लाई चुन भयो सिकाउन भयो र कमिशन सहित यसो भंदै पठाउन भयो सारा संसार्मा गयर सारा स्रुष्टिलाई सु समचार प्रचार गर पेंटिकोस को दिन मा 120 जना चेला हरू माती पवित्र आत्मा ओर्डी आउन भय पची चेला हरू ले सक्ती सहस्पाय र निडर साथ पर्मेशुर को राज्य को गश्ना शुरू गरे तेशको पईणाम मंदली को ब्रिद्धी रविस्तार थियो तर त्यो असल नतिजा मात्र नभय अब मुईय चुकाओन समय पनी थियो यहुदी हरू यहुदी इसाई हरू माती जाई लागे एक डिकन इस्तिफनस लाई धुंगाले हानी मारे त्यास समय सतावट को शुरूआत उदाच विश्वास यहरू यरूसलेम बाटा छरपस्ट भई संसार को कुणा कुणा मा पुगे तिने अरू जहां पुगे तेहां गोस्पल प्रचार गरे पहिलो सतावदी सम्म वा सए एडी सम्म सबई चेला हरू को सहीदी करण भई सक्के को थियो औरको भीडियो मा मत पहरू लाई ती बार चेला वा प्रोजी धरको बारेमा ब्रिस्तित रूप मा बतावने नहीं छु रोमी साम्राज जियले इसाई विश्वास लाई रिजियो इलिस्टा हुआ अबईधानिक धर्म भनी गोशना गरे त्यस्यता मंदली भूमिगद भयो इस्तिफणास को मृत्यु संगय शुरू भयको मंदली सतावट चोथो सताब्दी अथवा एदी 313 सम्म भूमिगद रही नहीं रयो पहिलो सताब्दी मा निरो र डोमिशियन जस्ता एक दमे निर्दई सम्राठ हरूले क्रिस्टेन हरूलाई सतावने कादे गरे यसरी मैं तेश्रो र चोथो सताब्दी मा मंदली लाई संसार्बटाई नास पार्ने हेतुले 222 रूमिशम्राठ डेशियस र सम्राठ डियकलेशियन ले डोर लागदो र निर्दई तरिकाले क्रिस्टेन हरूलाई मारमे कादे गरे संपथी जबहत गरी दे देश दिकाला गरी दे तरह भुविगत मंदली कहीले मेटियर नस्ट वा बिलाई भाहर गयन संत हरूको विश्चप हरूको म्रित्यू रतिनी हरूको रगत्ने मंदली को बियु भयो भनी तर्टुली अनले ठीक भने का थिये एडी 313 मंदली तिहासको मां एक विश्चेस समय वाधी हो किनकी यस समय माने महान रोमी सम्राट कंस्टैंड टाइम को परिवर्तम भयो रख्रिस्ट एशुलाई प्रभूर मुक्तिदाता बनी रहन गरे रवसले नहीं इसाई विश्वास लाई अरू रोमी धर्म अरू जाई एक बैधानिक गोशना गरे जुन मिलान को गोशना पत्र द्वारा 313 एडी मां भयो त्यास पाची मंदली भूई गर्दवटर सोतंत्र भयो रशाथे 397 एडी मां सम्राट थियो डोसियस महान ले इसाई धर्म लाई रोमी सम्राज्यको एक मात्र अधिकारिक धर्मा बनी गोशना पनी गरे अब मंदली ले खुलेर आरदना अब नथाले राम्रा अमी भव्व या मंदली भवन हरो बन्निये एडी 313 सन्न इसाई बन्नो एक लाज मल्द रो दुखको कारण थियो बने अब तेही विश्वास गौड़क रो प्रतिस्ठा को कारण बन्नो शुरुबायो मंदली मा स्वतंत्र ता संगय भष्टचार र अनोईतिकता आयो आत्मिक अलश्यत्ता आयो अब मंदली का सुधार को निम्ती र आत्मिक जागरण को निम्ती तेहां एक मुब्मेंट सुरुबायो तियो हो आश्रंबाद वा मनास्टिसिजम जसका पिता संत एंथोनी कहल आ कारेमा पनी एक छुट्टे वीडियो तब होले पाउने ने छो आश्रमबात मनास्टिशिजम ले मंदलु लाए संसारिकता बाटा बचाउने कार्य गरे धेरे मंदली का महान बेक्तित्व अरू आश्रमबाटाने निकले का साधु अरू थिये जस्ताई एंथोनी ग्रेवरी म ध़्हान, अगर्स्टाइन, थिजीए्न, फेमस अक्विनास, र मार्टिन लुथर, इत्यादी प्रादांव्रिक मंदलीना औरको भन्नै पंने पंने वीश्वाई हो जुटोषिच्या र मंदली सुर्व भय Corps के के जशक पछिने जुट शीच्या रो यत्रश्ट्र देखिक न शुरुवायो। जूटा मंडली शिछ्याले मंडली एकतालाई सदे चुनाउती दिने कादे गरो। तरो मंडली का विश्वपरिले त्यसको विरुद्धमा लनकु निल्थी रा सत्य सिछ्या बचाय राखना सबे वंदा महत्तोपुन कदम चालना सके। त्यु कदम हो मंदली को परिशत गठन गर्नूं। AD 325 मा सबय वंदा पहीलो मंदली परिशत बलाईयो। त्यो सम्राद कंस्टान्टाइन को नेत्रित्तो मा नाइसिया वन्ने सहर्मा बयो। त्यसे कारण यसलाए नाइसिया को परिशत पनी वन्ने शत। जसको मुख्य कारण एरियस भन्ने व्यक्ति थिये जसले मंदली को बंदार भिन्ना क्रिश्ट को सितांत फैलाउने कारिया गर्दे थिये जसले हानी एरिया नी जन बनी जान्द छों। यसकारण मंदली परिशत एक नात्र विकल्पथियो जस्द्वारा जुटा सिच्छा लाए दमन गरी मंदली बचावने कारिया गर्न शतुन्थियो। पहिलो हजार बर्ष सम्म तिहां साथ आधिकारिक मंदली परिशत थरुब बलाई एकोश। रती साथे ओटा मंदली परिशत ले मंदली को सिद्दान तला इस्थापित रपक्का गर्ने कारे गरे साथे जुटा सिच्छा लाए दमन गर्ने कारे गरे। पची हामी यसको बारे मामी एरने छों। अरको कुरा जुन हामिले ये समय को मंडली को बारे माय जान्म परने कुरा हो मंडली को केंद्र अरू तेहां विशेश 5 ओटा केंद्र अरुथियो पुरिविय भुवाक्न, 4 केंद्र अरुथिये, अलेकजेंडरिया, यरुसलेम, एंटियोक र कंस्टान्टिनोपॉल, भने पस्चिनना मात्र इलता केंद्र अरुथियो तियो हो रुण निहां सबी वंदा रोचक्कुरा यही छ कि सम्पून साते योटा मंदली का परिशत हरु पुर्वाना भएको थियो पुर्विय मंदली का अग्याहरु द्वाराने विविन्न प्रकार का जुटा सिच्छे हरु आये र पुर्विय मंदली में सक्क्रिय भई, परिशत गठन गई, इसवर सास्त्र का सिध्धान्त अरु, प्रतितादन भईयो तर पस्चिमी रोमी केंद्रित मंदली तियस समय सांत थियो विस्तारे पुर्विय अर्थोडक्स मंदली र पस्चिमी रोमी क्याथुलिक मंदली मा बिविन्ना प्रकार का प्रसासनिक राजनितिक र सैदांतिक सिद्धांत का बिन्नातारू आउना लाग्यो 11.145 आधिकारिक रूब माए पस्चिमी र पुर्विय गरी दूई मंडली विवाजीत बहयो पस्चिमी मंडली र पुर्विय मंडली तीनी हरूले एकरका लाई जुटा भनी बहिस्कार गने कारी हरू गरे पस्चिमी मंदली रोमबाट संचालित भएको कारण यस लाई रोमन क्याथुलिक बनियो बने पुर्विय मंदली लाई पुर्विय अर्थोड़क्स मंदली बनी चीन न थालियो। यस बिभाजन लाई इतिहास मां आमी ग्रेट स्कीजम वा ठुलो बिभाजन भनी जान दचम। यस बिभाजन पची बिविन्न घटना हरु मंदली मां घटे पस्चिमी मंदली वा रोमन क्याथुलिक राचनितिक रूप मां बलियो हुदै गये र यस को सिद्धान्त हरु मां थबदै मंदली मां बिभिन्ना प्रथारु सिद्धान्त हरु लात्मा थाले तर अर्थोडक्स मंदली सांत रयो तेसे कारन पने यस समय मां अर्थोडक्स मंदली बारे मां त्यत्ती धेरेपोन पाइन देना अर्थोडक्स मंदली विश्वास योग्य रही प्रेरितिय सिच्या र परंपराना इस्थी रयो तेसे कारन पने अर्थोडक्स मंदली लाए अईले समय एक मात्र साचो र प्रेरितिय मंदली थांगिनो जरुरी हो किनकी रोमी मंदली रनै अर्थोडक्स सिच्या वा शिदान्त मा विभिन्म शिच्या रो थपने काडिय गरे र भिन्म प्रकार को सिच्या सिकर मथाले अब मंदली को ति हो पस्चिनी मंदली मा भयको मुख्य गटना हो सुधारबाद को आंदोलन वा रिफोर्मेशन मुव्मेंट जसका पिता मार्टिन लुथर कहलाईए नुख्य धर्मसुदा बाद को प्रपनेंधरु जोन हस, जोन विकलिफ, मार्टिन लुथर, जोन क्याल्विन और रिफ्जुइंगली थिये तिन होले रोमन क्याथोलिक मंडली वित्र भयको नराम्रो अबाइबलीय प्रथारु को बिरोध गरे र मंडली सुधार नो परने चेतावनी दिये यो आंदोलन अधिकारिक रूप मा 1570 मा मार्टिन लुथर ले उसका 1590 सी सरूर जर्मन को वित्र भर मंडली को गेट मा टासे को दिन शुरुवायो यो मुब्मेंट मंडली सुधार को निम्ति थियो तर बिभाजन को निम्ति थिये न तर बिड़मना को कुड़ा मंडली विवाजित भयो तुक्रियो यसका कारण हरू सैदांतिक मात्र न भै यसका यसमा राष्ट्रबात जागरन को समय तरकबात आधुनिक बात मानव बात जस्ता विचार हरूले पनी प्रभाप पारे को देखिन चा यस लगते इंगलांड म पनी राजा हेन्री ले हार्जबिशप थोमस क्रान्मर को अनुमति मैं मिली जुली चर्च अफ इंगलांड वा एंगलिकन चर्च बनी रोमी मंडली वाटा स्वतंत्र भय अब यूरोप बाली मंडली बिच युद्ध शुरुवयो जुन इथिहासकार अनुसार 30 वा 22 बर्स विचारधारा रद्रुष्टिकोंर हैकों तين हरूको संवी कोसिज कभीलाय पुरावायन blijeो अब आ उनिहरूको समय यसंचारमा सकीदै गर्दा उनिहरूले चेला हरू बनाए र उनिहरूको चेला हरूले पनी भिन्ण सिधाहंत रू प्रतिपादण गर्न भाण धाले अठारो सताब्दी मंदली जहने स्वतंत्र बने को देखींच, विविन्ना क्रिस्टेन मुब्मेंट शुरुब है और रोमन क्याथुलिक मंदली लेपनी मिश्णरी मुब्मेंट लाई दिप्र बनाये को देखींच प्रोटेस्टेन मंदलीले पनी सु समचार प्रचार र मिसनरी जोशाल पाय र अठारोव सताृब्दी, अनि उन्याइशन सताथब्दी मिसनरी को यूग बन्न पुगेऊ। यज सताब्दी अरुमा महान मिश्नरी अरुकबारे मा हमी पर्षों। आदुनिक मिश्नरी मुव्मेंट का पिता विलियम केरी अनि हर्चन टेलर, एदुनी राम जर्चन र अरु थुप्रे। विशुव सताब्दी मंडली जने लिबरल बने। प्रोटेस्टेन को नाम मा मंडली भित्र जने विद्रोही भावना बड़ियो र पैताली सजार संप्रदाय मा विवाजित बयो। मिश्नरी मुव्मेंट एक दमे असल मुव्मेंट ही थियो। जसले सारा संचारमा सुषमचार पुढयावने कार्ये बन योगदायानपुरियायो। तर मंडली प्रसासन मंडली एकता र मंडलीको परंपरा माथी थाया परने काम गळियो। जुन आजको मंडली में भुगी रएको छो। तसर्थ मंदली मां भहेको मुख्य विवाजन द्वारा त्यहां तीन संप्रदाहरु छन मनी आमी देखना सक्षूं। अर्थोडक्स मंदली, रोमन क्याथुलिक मंदली रो प्रोटेस्टेन मंदली। एमें धेरे लाई रोमन Catholic र प्रोटेस्टेन मन्दली को बारेमा थाव नशक्षा तरह अर्थ retrouve मन्दली तेहां सद ही जिबित रहेगी शो pengang Tao हमि प्रिप्रेarlितिय, शिच्या और पराम्परा और शाच tua मन्दली हो भनी आर्थोडक्स मक्रीलाई जानन शक्षा अजया मिरे यह महत्तक्पून कुड़े आरू है आशाए गर्दोसु तपाई यह मन्दल इतिहांस को रूप रहालाए थोट बाए गणी जानने बाएप आउने दिनरों में यही रूप रहामाराएब मतपफेड रूलाए मन्दली इतिहांस का ती महत्तक्पून घर्टना हार पुबारे मा बुस्थित रूप मा बताव निसुद श्राइब नहोस राओने दिनर मा तबिने नुटिकेशन पाह निसा रमान दाली का महत तो पुना जान का रिरू बतो नुट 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 निसा धने बाग